तो यार आप सभी MC Stan को बिग बॉस के अंदर देख ही रहोगे और बिग बॉस को भी अच्छी तरीके से फॉलो करोगे सिर्फ MC Stan की वजह से। लेकिन आज की जो वीडियो होने वाली है वो टोटली होने वाली है future of MC Stan और इसमें हम कुछ छह टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे कि बिग बॉस में MC Stan क्यों आए हैं, बिग बॉस से उन्हें क्या चीज़ें मिली हैं और बिग बॉस के बाद उनके साथ क्या होने वाला है। तो बने रहिए इस वीडियो में और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर चैनल पर न्यू हो तो। तो हमारा आज का जो सबसे पहला टॉपिक है वो ये है कि आखिर क्यों MC Stan को जरूरत पड़ गई बिग बॉस में जाने के लिए। तो जैसे कि तुम्हें पता है कि बिग बॉस के अंदर वही कंटेस्टेंट आते हैं जिनका करियर एकदम डाउनफॉल पे चल रहा होता है या जो कि एकदम डेड हो गए होते हैं। लेकिन इस टाइम MC Stan का करियर एकदम पीक पे चल रहा था या फिर वो अपने पीक पे पहुंचने वाले थे, उन्हें काफ़ी ज़्यादा सक्सेस मिल रही थी, काफ़ी सारा फेम मिल रहा था, लेकिन इस टाइम पे वो चले गए बिग बॉस के अंदर। ऐसा क्यों? तो यार देखो, जाहिर सी बात है कि बिग बॉस का MC Stan को ऑफर आया होगा, then MC Stan ने कुछ चीज़ें जो सोच के वो एक्सेप्ट कर दिया होगा। तो MC Stan का बेसिकली यही पर्सपेक्टिव रहा होगा कि उन्हें अपना पब्लिक के आगे पर्सोना ठीक करना है, उन्हें खुद को मतलब एक्सप्लोर करना है कि यार बड़े लोगों के साथ कैसे रहते हैं जो ऐसी फील्ड से आते हैं, क्योंकि वो तो एक बस्ती का लड़का है जो कि आज हस्ती बन चुका है, you already know that. तो यार पर्सोना की बात करें तो यार MC Stan का पर्सोना जैसे कि आपको पता है कि बिग बॉस से पहले सबके सामने क्या था, लाइक एक छपरी वाला था जो गाली देता है, आ, गाली गलोच करता है, मर्डर्स वगैरह के सीन वीन, जो कि एक मतलब कॉलोनी बस्ती या फिर झुग्गी झोपड़ी में रहने वाला लड़का पतला से, लोग उन्हें उनके लुक्स के हिसाब से जज कर लेते थे। लेकिन अभी धीरे धीरे जैसे जैसे उनकी सक्सेस बढ़ती जा रही थी, हम जैसे हिप हॉप फैंस उन्हें समझने लगे थे कि हाँ भाई बंदा अच्छी सक्सेस पा रहा है। और जब पहले जब उन्हें सुना करते थे तब उनके पास काफ़ी ज़्यादा हेट था। हेट क्यों था? क्योंकि हमें पता है कि MC Stan ने सबसे पहले एमिवे बंटाई को डिस ट्रैक्स निकालते काफ़ी सारे, जिनके लिए उन्हें हेट मिला था। लेकिन MC Stan एक ऐसे आर्टिस्ट हैं इस डीएचएच की कम्युनिटी में जिन्होंने अपने सारे हेटर्स को फैन में बदल के रख दिया है। तो अब जो है MC Stan bigg boss में सिर्फ इसलिए आए क्योंकि उन्हें अपना पर्सनोना या फिर पर्सनैलिटी ठीक करनी है या फिर उन्हें एक्सप्लोर करनी है कि हाँ भाई, और जो कि हमें काफ़ी हद तक पता भी लगा कि बिग बॉस के अंदर MC Stan की पर्सनैलिटी किस बेसिस पे हमें दिखाई जा रही है, दिखाई नहीं जा रही, वो खुद नेचुरल हमें दिख रही है। और हमें ये पता लग रहा है कि यार MC Stan बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ बंदा है, उनके अंदर फीलिंग्स है, इमोशंस है, वो रोते भी हैं, उनके अंदर मतलब लड़ाई झगड़ा भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हमारे पता लगता है कि MC Stan आखिर बिग बॉस में क्यों आए हैं।
खाली तुझी आयटम मित्रासोबत डाय पण कामवाली करती बाई पण.
तो यार अब बात कर लेते हैं कि आखिरकार MC Stan bigg boss में गए हैं तो उनकी जर्नी कैसी चल रही है। तो यार बिग बॉस को स्टार्ट हुए करीब करीब डेढ़ से दो महीना हो गया है और ये अभी इसका जनवरी में हमें इसका सीजन का फिनाले देखने को मिल जाएगा। लेकिन बात करें MC Stan की जर्नी के बारे में तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी नहीं चल रही और काफ़ी ज़्यादा बुरी भी नहीं चल रही, हाल फिलहाल काफ़ी ज़्यादा सही है क्योंकि MC Stan को अगर हम बिग बॉस में देखते हैं तो इतना ज़्यादा एक्टिव हमें देखने को नहीं मिलते, लाइक जैसे हमें अदर कंटेस्टेंट देखने को मिलते हैं, लड़ाई झगड़े सारी चीज़ें। लेकिन वहीं पर हम दूसरे पर्सपेक्टिव से देखें, क्योंकि अभी जो उन्होंने रिसेंटली कांड करा, अगर आपने एपिसोड देखा होगा फ्राइडे वाला एंड थर्सडे वाला, तो आपको पता लगा कि MC Stan और shalin की फाइट हुई है, जिसमें MC Stan ने जो हमला किया था shalin के ऊपर एक ग्लास जार उठा के, तो उनकी वजह से उन्हें जो पनिशमेंट मिली है वो मिली है चार हफ्तों के लिए एलिमिनेशन, एलिमिनेशन नहीं बेसिकली नॉमिनेशन। तो भाई अब वो चार हफ्तों के लिए एलिमिनेट हो चुके हैं, I mean nominate हो चुके हैं, और अगर उन्हें वोट्स कम आए तो वो बिग बॉस से हो जाएंगे बाहर। तो it's a huge request for MC Stan army प्लीज़ अगर आपको MC Stan को बचाना है तो यार जाके वोट करो, क्योंकि चार हफ्ते का टाइम है और चार हफ्ते तक ना वो कैप्टन बन सकते हैं और ना वो मतलब सेफ रह सकते हैं इस हफ्ते, मतलब चार हफ्तों के बीच में। तो वो सब कुछ अब हमारे ऊपर और हमें दिखाना कि भाई हमारे अंदर कितनी पावर्स है। और MC Stan की जर्नी की अगर बात करें तो जैसे कोई भी बाहर का मैं गेस्ट देखने को मिलते हैं, भी एक्टर्स आते हैं या फिर अपने जो प्रमोशन करवाने आते हैं, वो सभी के नज़रों में MC Stan जो है काफ़ी ऊपर है। सब आके MC Stan और अब्दू को ज़रूर पॉइंट आउट करते हैं कि हाँ भाई I feel you, I am your fan, like ऐसे काफ़ी सारे वर्ड जो है उन्हें देखने को मिलते हैं। और MC Stan के पास काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी है, तो MC Stan को इन सब चीज़ों से फ़र्क मेरे ख्याल से पड़ता नहीं है। लेकिन MC Stan को वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नीचा दिखाया जाता है कि बस्ती का ये वो हम बड़े लोग हैं, तो MC Stan काफ़ी ज़्यादा एक्शन भी लेते हैं इन चीज़ों पे। लाइक एक टाइम पे जब MC Stan की फ्रेंड जो रही हैं वो जो एलिमिनेट हो गई हैं, उनकी तरफ से भी MC Stan ने एक्शन लिया था। तो MC Stan की जर्नी बिग बॉस में बेसिकली काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी चल रही है और मतलब ऐसी चलनी चाहिए, इससे ज़्यादा हमें कुछ देखने को नहीं मिला, क्योंकि इससे ज़्यादा तो फिर मतलब वही है कि MC Stan अपनी पर्सनैलिटी फेक दिखाएंगे। लेकिन ये जो बंदा भी हमें देखने को मिल रहा है वो एकदम रियल MC Stan देखने को मिल रहा है और यही जो इनका पर्सोना है वो ही ये रियल पर्सनैलिटी है MC Stan की।
मेरी माँ मेरे को एक दिन देख के क्यों रो पड़ी, बोलती तेरे हाल देख तेरे गंदे बाल देख।
तो अब बात कर लेते हैं कि यार MC Stan bigg boss में आखिर अपने पर्सोना पर्सनालिटी को डेवलप करने तो गए हैं, लेकिन बिग बॉस से उन्हें प्रॉफिट क्या मिल रहा है। तो प्रॉफिट की जाहिर सी बात है कि जब MC Stan को जब बस हम जैसे बंदे सुनते थे जो कि हिप हॉप सुनते हैं और जो कि कोर हिप हॉप को सुनते हैं, मम्बल रैप सुनते हैं, फिर उन्हें फॉलो करते हैं। लेकिन अब MC Stan के बिग बॉस के आने के बाद से तो बिग बॉस की जो मास ऑडियंस है या फिर कह सकते हो एक इंडिया की मेजोरिटी ऑडियंस है, वो अब MC Stan को जानने लग गए। लाइक घर घर के जो मम्मी पापा होते हैं, जो अंकल आंटीज होते हैं, वो भी अब MC Stan को जानने लगे क्या है ये, एक रैपर है, ये सिंगर नहीं है, रैपर और सिंगर में क्या फ़र्क होता है, और इनके ये जो रहन सहन है, दिखावा है, यानी हमारी जो पर्सनैलिटी होती है लाइक ढीले कपड़े, चैन्स वगैरह, वो रैपर्स की ऐसे होती है। तो हाँ, हिप हॉप तो रिप्रेजेंट हो रहा है नेशनल टेलीविजन पे, लेकिन इससे MC Stan को काफ़ी ज़्यादा फायदा भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि जैसे जैसे उनके नंबर्स अप होंगे और वैसे वैसे ही उनकी ग्रोथ ज़्यादा हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि ऑडियंस का बढ़ जाना, इसका मतलब नंबर्स ज़्यादा बढ़ना, स्ट्रीम्स ज़्यादा बढ़ना, व्यूज़ ज़्यादा बढ़ जाना, तो ये सारी चीज़ें जो है वो काफ़ी हद तक मायने करती है इन सब चीज़ों में। और जो कि बिग बॉस की ऑडियंस, आप सबको पता है कि इंडिया में कितने सारे लोग जो हैं वो बिग बॉस को डेली बेसिस पे फॉलो करते हैं, वो एक भी एपिसोड मिस नहीं करते हैं।
इंसान को सिर्फ पैसे चाहिए और शायद से फेम।
देन अगर हम बात करें कि बिग बॉस के अंदर रहते रहते भी MC Stan की इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है, ग्रोथ होती जा रही है, वो कैसे? तो यार जैसे कि अभी हमने बात करा कि बिग बॉस से जो प्रॉफिट मिल रहा है, जो कि मास ऑडियंस तक पहुंच रहे हैं, उसके द्वारा MC Stan की ग्रोथ भी बाहर होती जा रही है। उनके स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे स्ट्रीम्स बढ़ते जा रहे हैं, उनके मंथली लिसनर्स बढ़ते जा रहे हैं, और उन्होंने Instagram पे फॉलोअर्स के नाम पे रफ्तार को भी अपने पास आउट कर दिया, यानी रफ्तार से ज़्यादा फॉलोअर्स हो गए इस टाइम पे MC Stan के, जो है कि बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। तो भाई यही है कि ग्रोथ उनकी बाहर बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जा रही है। हमें एक महीने के अंदर काफ़ी ज़्यादा उनकी ग्रोथ देखने को मिली है। हम नंबर्स में ले ले, व्यूज़ में ले ले, फॉलोअर्स में ले ले, और जो कि छोटे छोटे जो न्यूज़ चैनल्स हैं या फिर बड़े बड़े न्यूज़ आर्टिकल्स हैं जो कि व्लॉग्स वगैरह डालते हैं, तो वो पहले MC Stan को कवर नहीं करते थे, लेकिन अब MC Stan का नाम इस दुनिया या फिर इंडिया की हर वेबसाइट्स, हर जो न्यूज़ कवर करती है चैनल्स तक में, सारी जगह MC Stan, MC Stan की सिर्फ बात हमें देखने को मिल रही है। तो यही मैं कहना चाहता था कि बिग बॉस से प्रॉफिट यही है कि MC Stan अब मास ऑडियंस तक पहुंच चुका है, यानी इंडिया के हर एक घर तक MC Stan का नाम पहुंच चुका है।
ब्रोक तेरे लिए रहेगा जो तेरे लिए रहेगा लोग मेरे लिए रहेगा रो।
तो अब बात कर लेते हैं क्या MC Stan हमारे जो है वो बिग बॉस के फाइनलिस्ट हमें देखने को मिलेंगे या फिर विनर देखने को मिलेंगे। तो यार फाइनलिस्ट का तो हम कह सकते हैं कि हाँ हमें फाइनलिस्ट देखने को मिलेंगे अगर उनकी जो ऑडियंस यानी जो हम जैसे लोग हैं जो उन्हें वोट करेंगे वो फाइनलिस्ट तक तो पहुंचा सकते हैं। लेकिन अगर विनर की बात करें तो यार विनर काफ़ी ज़्यादा टफ हो जाएगा इस टाइम पर कहना, क्योंकि इस टाइम पर जो काफ़ी कंटेस्टेंट है वो भी काफ़ी अच्छा खासा खेल रहे हैं इस टाइम पर। लाइक शिव हो गया, अर्चना होगी, प्रियंका होगी और भी एक दो कंटेस्टेंट है जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा खेल रहे हैं। और तुम्हें पता है कि जो ऑडियंस है वो सिर्फ फिर ये देख के और वोट करती है कि यार ये अच्छा खेलना नहीं कर रहा और कोई उनकी ज़्यादा है, तो ऑडियंस बहुत ज़्यादा स्मार्ट है और वो उन्हीं को देख के वोट करती है। लेकिन अगर तुम स्टैन आर्मी से हो तो प्लीज़ स्टैन को ही वोट करना, it's a no doubt कि भाई हाँ भाई किसी और को वोट करना। तो भाई अब बात कर लेते हैं मतलब फाइनलिस्ट, फाइनलिस्ट तो यार ठीक, ठीक है, हमें टॉप थ्री टॉप फाइव देखने को मिल ही जाते हैं। और ऑफकोर्स आता है चार हफ्तों का एलिमिनेशन है, तो इन चार हफ्तों में जो है हमें बहुत ज़्यादा डर है MC Stan को लेके कि यार कहीं MC Stan जो है वो बाहर ना हो जाए, तो वही सीन है। और MC Stan की इस टाइम पे खुद पे फट रही होगी, लेकिन ऑडियंस पे भरोसा रखो भाई, ऑडियंस उन्हें नहीं बाहर जाने देगी, ठीक है, क्योंकि प्रॉपर हमला भी नहीं होता। लेकिन यार अब नॉमिनेट हुए हैं तो यार एलिमिनेशन का डर तो सबको ही रहता है। लेकिन बात करें यार विनर की, तो विनर मेरे ख्याल से मोस्ट प्रोबेबली MC Stan हमें नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंटेस्टेंट जो हमें विनर देखने को मिलते हैं वो बेसिकली कलर्स के कॉन्टैक्ट में कभी ना कभी जो काम कर चुके हैं या फिर कलर्स या फिर वाईकॉम या फिर एंडमॉल के कनेक्शन में रहते हैं, हमें वही विनर्स देखने को मिलते हैं। और ऐसा काफ़ी टाइम हो चुका है, काफ़ी बार हो चुका है। लाइक अगर हम अभी रिसेंटली कुछ विनर्स उठा के देख ले तो वो भी कलर्स एंडमॉल या फिर वाईकॉम 18 के साथ में काम कर रखे, तो बेसिकली हमें वही विनर्स देखने को मिलते हैं। और जैसे कि तुम्हें पता है कि ये रियलिटी शोज़ काफ़ी हद तक रियलिटी नहीं होते हैं। हाँ हालांकि घर के अंदर जो होता है वो सारी चीज़ें रियलिटी है, लेकिन अब जैसे ये बोलते हैं कि वोट के ऊपर डिपेंड है, तो अब जो पब्लिक वोट करती है वो हमें कहाँ देखने को मिल रहा है, वो तो सिर्फ शो वालों को ही देखने को मिल रहा है, तो अपने हिसाब से कुछ भी चेंज कर सकते हैं नो डाउट। तो भाई घपला वगैरह कहीं पर भी हो सकता है, लेकिन हाँ फाइनलिस्ट बने वो भी बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात है। रनर अप आ जाए तो फिर तो भाई कहना ही क्या, और विनर बन जाए तो भाई चांदी ही चांदी।
दोस्त बने साहब ज़िंदगी जाट होने से बचा ताली माने मेरे।
देन अब हम बात कर लेते हैं कि MC Stan के प्लान्स क्या होने वाले हैं बिग बॉस से बाहर निकलने के बाद। तो यार MC Stan के जो प्लान्स है, प्लान्स के बारे में तो बाद में बात करेंगे, लेकिन पहले बात करें उनके आर्ट के बारे में, उनके गानों के बारे में। तो जैसे वही बिग बॉस से पहले गाने बनाते थे जिसमें हमें कुछ बैड वर्ड्स देखने को मिलते थे, गालियाँ वगैरह देखने को मिलती थी, यानी एक एक्सप्लिसिट कंटेंट देखने को मिलता था, वो शायद अब हमें बहुत ज़्यादा कम या फिर रियली या फिर ना के बराबर देखने को मिलेगा, क्योंकि उनको पता है कि अब MC Stan को जो है मास ऑडियंस, घर के पेरेंट्स, बच्चे, अंकल आंटीज जो है, मतलब हमारे बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं वो भी फॉलो करते हैं। तो मेरे ख्याल से अब MC Stan अपने नॉर्मल ट्रैक्स निकालेंगे एंड let's see हमें क्या देखने को मिलता है। शायद से हमें उनकी तरफ से काफ़ी ज़्यादा कमर्शियल देखने को मिले, और जो अभी उनकी रिसेंटली इंसान एल्बम गई है हमें उसमें भी काफ़ी कम एक्सप्लिसिट कंटेंट देखने को मिला। तो मेरे ख्याल से अब एकदम कंटेंट MC Stan का दोबारा से स्विच होने वाला है।
लाइक पहले जब हमने देखा था तो उसके हाथ से अपना जोनरा चेंज कर देता MC Stan ने, जो कि मम्बल हो गया था प्रॉपर। लेकिन अब मेरे ख्याल से वो थोड़ी सारी ये गाली वाली चीज़ें कम करने के देखने को मिल सकते हैं और मेरे ख्याल से वो किसी बड़े प्रोजेक्ट में भी अब काम करने वाले हैं बिग बॉस से निकलने के बाद, क्योंकि जाहिर सी बात है यार अगर बिग बॉस के फाइनलिस्ट तक गए तो उनके पास काफ़ी सारे ब्रांड प्रमोशंस, कोलैब्स आने हैं, काम आना है, जैसे अभी नेटफ्लिक्स के साथ उन्होंने ऐड किया था, तो ऐसी काफ़ी सारी कंपनीज ब्रांड के साथ उन्हें काम देखने को मिलेगा। और स्पॉन्सर्स वगैरह तुम्हें पता है, एड्स हमें देखने को मिल जाए नेशनल टेलीविजन के अंदर या फिर कुछ और बड़ी बड़ी चीज़ें। शोज़ तो जाहिर सी बात है वो पहले भी करते थे और अब आगे भी शोज़ उनके और ज़्यादा होंगे क्योंकि अब उनके बाद डबल फेम लेकर आएंगे MC Stan. लेकिन अगर हम गानों की बात करें तो यार मेरे ख्याल से गाने अभी उन्हें हमें रिसेंटली देखने को नहीं मिलेंगे कुछ टाइम तक बिग बॉस से निकलने के बाद, जैसे वो निकलते हैं लाइक जब सीजन एंड होता है फिर बाद। लेकिन जैसे हमने देखने को मिलेंगे तो अब हमें उनकी तरफ से काफ़ी एक फ्रेश टाइप ऑफ कंटेंट देखने को मिलेगा, फ्रेश टाइप ऑफ गाने देखने को मिलेंगे। एंड देखते हैं हमें गाने कैसे देखने को मिलेंगे। अब वो MC Stan मेरे ख्याल से घर में प्लान कर रहे होंगे कि यार अब करना क्या है इसके बाद जाने का। सो, ये थी हमारी यार आज की video totally on MC Stan, जिस पे हमने छह टॉपिक्स के ऊपर बात करी है। अगर आप मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैच नहीं खाते तो please let me know in comment section. अगर आप मेरा मतलब आपका मेरे को पॉइंट अच्छा लगा तो मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूंगा एंड अपने व्यूज़ बता दूंगा कि मेरे आपके टॉपिक को लेके क्या व्यूज़ है। और मेरे ख्याल से मैंने कहीं पर कुछ ऐसा गलत नहीं बोला जहाँ पे किसी ऑडियंस को हिट होगा कि हाँ भाई तूने ये गलत बोला। And no hate to any other contestant, क्योंकि ये वीडियो सेपरेट MC Stan के ऊपर थी and we are from hip hop scene, तो इसलिए MC Stan को सपोर्ट करना हमारा काम है गाइज। एंड काफ़ी सारे आर्टिस्ट अच्छा खेल रहे हैं भाई अपना, मतलब सारे अच्छे खेले, अर्चना अच्छा खेले, शिव अच्छा खेले, प्रियंका एंड शालीन सारे अच्छा खेले, MC Stan, Sajid sir का भी कल हमें एक नया रूप देखने वाला, चिल्लाने वाला, तो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा क्रेजी है। तो यार यही थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको ऐसी डेली बेसिस पे आपसे न्यू कंटेंट देखने को मिलेगा। आज के लिए बस इतना guys, tata bye bye, take care, love you all.